दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग महिलाओं को कई प्रॉब्लम्स में दी जाने वाली दवा letoval tablet के बारे में पूरा डिटेल्स में बात करेंगे। दोस्तों, letoval tablet को कई लोग कंसीव करने की दवा बोलते हैं तो कई लोग इसे कैंसर ठीक करने की दवा भी बोलते हैं। तो चलिए इस टेबलेट के बारे में हम लोग आगे वीडियो में जानेंगे। इस वीडियो में हम लोग इसके company, compositions, फायदे और साइड इफेक्ट्स, इस्तेमाल करने के तरीके और डोजेज और इसके प्राइस के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखें ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रणधीर, आप लोग का अपना YouTube channel medicine enquiry and health tips में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, letoval tablet को Sun Pharmaceuticals Industries Limited company के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके कॉम्पोजिशंस की बात करें तो इसमें letrozole 2.5 mg होता है। अब हम लोग इसके फायदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, letoval tablet में letrozole 2.5 mg होता है, जो कि महिलाओं में इनफर्टिलिटी का इलाज करने के लिए डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, इस दवा के मेनली दो उपयोग हैं, पहला स्तन कैंसर के इलाज में और दूसरा महिला के ovulation के इलाज में। अब ये दोनों प्रॉब्लम्स क्या है दोस्तों, इसके बारे में हम लोग थोड़ा और डिटेल्स में जानने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, कई महिलाओं में 40 से 50 के उम्र के आसपास उसका पीरियड्स आना बंद हो जाता है, जिसे रजोनिवृत्ति या फिर मेनोपॉज कहते हैं। दोस्तों, समझने वाली बात यह है कि जिन महिलाओं में मेनोपॉज आ गई है लेकिन फिर भी उन्हें कुछ महीनों के बाद अगर ब्लीडिंग दिखती है तो उन्हें गायनो डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि ऐसा होना कैंसर और ट्यूमर के लक्षण हो सकते हैं। अगर महिला के स्तन में दर्द हो रहा है और दर्द कंटिन्यू बना रहता है तो ये ट्यूमर और कैंसर के लक्षण हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में देर नहीं करना चाहिए, तुरंत ही डॉक्टर को दिखाना चाहिए। तो दोस्तों, ऐसी स्थिति में ब्रेस्ट कैंसर और ट्यूमर को ठीक करने के लिए letoval tablet का यूज किया जाता है। कई महिलाओं में ऐसी बीमारी मेनोपॉज से पहले भी हो सकती है। दोस्तों, मेनोपॉज को अगर आप लोग अच्छे से समझना और जानना चाहते हैं तो मेनोपॉज से रिलेटेड मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, आई बटन और डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक है, आप जाकर ज़रूर देखें। तो दोस्तों, अब हम लोग महिला के ovulation के बारे में जानते हैं। दोस्तों, महिला के अंडाशय से जब अंडा बाहर निकलता है तो इसे ही हम लोग ovulation बोलते हैं। यह हर महीने में महिला के पीरियड्स के साइकिल में होता है, लेकिन कई महिलाओं में किसी कारण से उसके अंडाशय से अंडा यानी एग विकसित नहीं हो पाता और सही समय पर रिलीज नहीं हो पाता, जिस वजह से ovulation की टाइमिंग भी डिस्टर्ब हो जाती है। तो दोस्तों, ये दवा महिला के अंडाशय से एक अंडा के नॉर्मल विकास में मदद करता है, साथ ही अंडे को सही समय पर बाहर निकालता है ताकि ovulation सही समय पर हो सके। और दोस्तों, जिस वक्त अंडाशय से एक बाहर निकला रहता है यानी ovulation में होता है, अगर उस समय महिला अपने पार्टनर के साथ संबंध बनाए तो उसके प्रेग्नेंट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि इसी समय महिला के अंडे और पुरुष के शुक्राणु में फर्टिलाइजेशन होता है और महिला कंसीव कर लेती है। ये ovulation का समय पीरियड्स के लगभग 12 से 16वें दिन में होता है। जिस महिला को प्रेग्नेंट होना रहता है वो इस समय को ध्यान में जरूर रखें। तो दोस्तों, समझ में आ गया होगा कि letoval tablet के फायदे क्या हैं और ये टैबलेट किस तरह से महिला के ovulation के टाइमिंग को सही करता है। अब हम लोग इस टैबलेट के इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेज के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके डोज तो महिला की बीमारी की कंडीशन पर डिपेंड करता है। मतलब अगर ब्रेस्ट कैंसर के लिए ये टैबलेट यूज किया जा रहा है तो इसे दिन भर में एक टैबलेट नॉर्मल वाटर के साथ लेना है। और अगर महिला ovulation के लिए इस टैबलेट का यूज कर रही है जिससे महिला कंसीव कर सके, तो इसे महिला को अपने पीरियड्स के तीसरे दिन से डेली एक टैबलेट करके सुबह खाना खाने के बाद या फिर नाश्ता करने के बाद नॉर्मल वाटर के साथ लेना है। ये महिलाओं के नॉर्मल डोज है जो जनरली लिया जाता है। बाकी डॉक्टर आपको जैसा सजेस्ट करते हैं आप वैसा यूज़ करें। अब हम लोग इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट हैं थकान होना, ज़्यादा पसीना आना, हाई कोलेस्ट्रॉल होना और सर दर्द करना। इतने सारे इसके साइड इफ़ेक्ट दोस्तों रेयर हैं, जल्दी होते नहीं हैं। होने से अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिएगा। अब हम लोग letoval tablet के प्राइस के बारे में जानते हैं। तो इसका प्राइस दो सौ अट्ठाईस रुपया पर पाँच टैबलेट है। ये अभी इस दवा का वर्तमान कीमत है, लेकिन समय के अनुसार दवा के कीमत में बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, ये दवा आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल सकता है, साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल या सुझाव है तो प्लीज़ comment section में ज़रूर पूछें, हम उसका time to time ज़रूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।